पांच करोर रुपे मुझे मिला है भाई सौरी पांच करोर की बात ही नहीं है और पांच करोर मुझे मिला ही नहीं है जितने पेमेंट मुझे मिले थे उतने का मैंने गाना दे दिया था बात यहां बिगडी कि आप मेरे ही साब से काम करिए तो मैं किसी का गुलाम हूँ नहीं जो आदमी 10-10 घर में नोकर होगा उसकी आउकाद क्या हो सकती है मेरी शम्ता मुझे पता है मेरी आउकाद मुझे पता है कि मैं मैं जमीन से यहां तक पहुचा हूँ और एक में किसांग का बेटा हूँ आज भी दिमाग में स्टाडम नहीं है आज भी मेहनत करता हूँ 24 गंट गलत हो गया है सोचिए कि उस राम का क्या होता होगा जिस राम को गदी मिलनी थी और अचानक से उसको बनवास हो गया तो धैर है धैर यह बहुत बड़ा चीज होता है जिंदगी में कि धैर अगर आपके पास है तो जिंदगी में आपका कुछ बिगड़े रह नहीं और जि इकुल लिए चिंत रहिए, चिंता मत करिए, मेरी जिंदगी किसी एक की नहीं है, इसे कोई खतम कर देगा, कोड के फैसल का मैं सम्मान करता हूँ, बट उसके आगे भी तो चीज है, ऐसा थोड़ी है कि उसके आगे चीज नहीं है, यह जिंदगी यहां तक खतम थोड़ी होती हुँ में मैlesक खत्म करना जानता हूं, मैं ने किसी को, और इष्ट्र है, महदेव तो मेरे साथ होगा, बट आगे फैसल्हा बहुत दूर तक है, इतना जल्दी खतम नहीं होगा, इसके बाद भी नयाले है, इसके बद आज़ी है, हम लोग लड़ने वाले लोग हैं, गरीव आज आप लोगों ने इतना बड़ा समराज खड़ा करा दिया न कि शरीलाल यादो का और यह समराज मेरा नहीं है यह आप सबका है आपने मुझे सवारा है और आपको भी पता है कि आपने मुझे कहां से उठा कर कहां रखा है तो जिंदगी इतनी जल्दी खतम थोड़ी होती है और जिंदगी और मौत का कोई जिंदगी आज मिली है तो कल मौत तो होना है तो इससे भागना क्यों और इससे डरना क्यों मैं नहीं डरता हूँ क्योंकि मेरे पास इतने असरबात देने वाले हाथ है कि मुझे लगता है कि मेरे माबाप आज अर्बो में है मेरे माबाप स पुझे समारा है, और ठीक है, मेहनती आदमी सच्चे आदमी को कश्ट होती है, नहीं तो राम को बनमास नहीं होता है, वो सच्चे थे, राम बन गए तो बन गए, अगर उजंगल नहीं गए होते ना, तो मर्यदा पुर्श्वतम सरी राम नहीं कहला दे, तो जिन्दगी में जब आपको कश्ट होना तो समझे कि एक नई उडान भरने वाले हैं आप उससे हतास मत होए और मैं हतास नहीं हो इस बात से कि मुझे रोक दिया गया तिन साल के लिए तिन साल आप कहीं गाना नहीं गा सकते किसी कंपनी में गा सकते वो तो बात की चीजे वो तो आज का फाइसला है कल कुछ अलग होगा और मैं आपका भाई हूँ कोशिस हमेसा करूँगा अपने फिल्मों दौरा अपने गाने दौरा आप सब कहम अनुरेंजन कराते हम हमेशा मेरी कोशिस रहेगी कि आपका प्यार और आपका असिरबाद जिस तरह अभी तक मिला है मुझे मैं हमेशा आपके साथ कोशिस करूँगा कि आपका प्यारा भाई आपका प्यारा बेटा बनके आजीवन आपका सम्मान करते हुए अपने संगीत का सम्मान करते हुए अपने जीवन को मैंने चलाया है और मुझे दुख इस वाद का कभी नहीं होगा कि मेरा कुछ बरबाद हुआ बरबाद अगर खेसारी होता है तो भजपुरी समाज होती है जो भी भाई अगर गलत नीज भी बना रहे हैं तो साइद उनको यह लगता होगा कि हम खेसारी को नी बी पोजेटिव जिंदगी में पोजेटिव रहे हैं आप आप लोग खोश रहे हैं आज नहीं तो कल इतना 14 बरस आप बनवास हुआ था ना लवटे तो मर्यदा पुरस्वतम स्री राम कहला के लवटे हो नहीं तो वो अयुद्या में सिरिप राम थे दसरत के पुत्र थे बट लवटे तो मर्यदा पुरस्वतम स्री राम कहला है तो जिंदगी में जब बनवास से लवटी होती है न तो वो आपका कद उचा करके लवट आता है तो जिंदगी है रास्ता है चलना है और रास्ते चलने में कांटे भी आते हैं किसी फूल को तलासना होता है न तो कां पत्थर जो है तिया न वो आपको कहीं न कहीं प्रोब्लम करती है तो जिस भाई ने ये ऐसा इस टिप मेरे लिए उठाया है वो भी शम्मानी थे ना उनका भी शम्मान करता हूं कि वो खुश रहें अगर इस फैंसले से उनको खुशी मिलती है उनको बहुत बड़ा दावलत म बस अपना ख्याल रखिए और मैं ठीक हो मुझे कुछ नहीं है प्रोब्लम मैं भी हैफी मैं कोई तकलीप में नहीं हूं आप सबका प्यारा भाई हूं कोशिस करूंगा मैं हैनत करूंगा आज नहीं तो कल चीज अच्छी हो जाएगी लभी आल